ग्यांद ए ट्रेजर में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे रतवांदी में आपको क्या सेवन करना चाहिए कि कब नजर भी जिसको चश्मावेर लगा हुआ हो लोग भी सेवन कर सकते हैं प्रते दिन काली मिर्च का चुण घी या मक्कर के साथ मिस्ट्री मिला कर सेवन करने से रतवांदी नस्ट होता है प्रते दिन टमाटर खाने या कि उसका अरस्पीने से रतवांदी का निवारन होता है उसके बाद किशोर और नयुवक हैं उनको रताउंदी से सुरच्छित रखने के लिए उन बोजर में गाज़, मूली, खीरा, पालक, मेती, बत्वा, पपीता, आम, सेव, फराधनिया, पुदीना और पत्तागोई का सेवन करना चीए शुद्ध मदू नेत्रों में लगाने से रताउंदी नस्ट होती है और मदू बिलकुल शुद्ध होना चीए शुदूदे से पहले किसी पार्क में जाकर नंगे पाउग हांस पर घुमने से रताउंदी नस्ट होता है मीठे पके हुए आम खाने से विटैमिन E की कमी पूली होती है तता इससे रताउंदी नस्ट होता है पिर अशुगंदा चुण तीन ग्राम आमले का रस दस ग्राम और मुलहटी का चुण तीन ग्राम मिलाकर जल के साथ सेवन कीजिए इसको आप घर में बना सकते हैं उसकाद आमले और मिस्क्री को बरावर मात्रा में पूठ भीज़ कर पांच ग्राम चुण जल के साथ सेवन करें तता हरे पत्ते वाले पालक, मेथी, बत्वा, चोलाई यादिग सबजी मना कर सेवन करें आपके जो आँकों की रोश्नी है वो भी बढ़ेगी रताउंदी भी खतम होगा धन्यवाद आप हमारी चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंड़े देशिए धन्यवाद में चल्यवाद यार सेवने पिर प्रेश ऑन आपकों करें मान कर सकते हम आपगों का में समयान सब्सकत्त्तक पहद तरहादा कर से लिवादादा हुण